नमस्कार में पंडित नरेंद्र पाध्या लाइव हिंदुस्तान के जोतिशे कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ सबसे पहले में लोग 22 नॉवंबर 2022 की ग्रहिस्ति देखते हैं राहु मेश राशी में मंगल वक्री होकर के ब्रिशव राशी में चंद्रमा और केतु तुरा राशी में सुर्य बुद्ध शुक्र ब्रिशक राशी में शनी मकर राशी में और गुरु वक्री होकर के मीन राशी में गोचर में चलने हैं राशी फल देखते हैं मेश राशी, स्वास्त पे ध्यान दे, जीवन साथी के स्वास्त पे ध्यान दे, नए ब्यापार की अभी शुरुवात ना करे, प्रेम और संतान की इस्तिते भी मध्यमें कुल मिला करके आपकी मध्यम इस्तिती ही अभी चल रही है, सुरी को जल देते रहे, दिश्यव राशी, शत्रों पर भारी पढ़ेंगे, रुका हुआ कारी चल पढ़ेगा, कुछ बुजर्गों का आशिरवाद मिलेगा, ननिहाल पक्स से थोड़ा सावधानी बरती है, कुछ बुरा समाचार मिल सकता है, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी है और व्यापार भ रहेगा, व्यापार की इस्थिती आपकी अच्छी चलती रहेगी, कारी जी को प्रणाम करते रहे, करक राशी, ग्रेह कलह के संकेत हैं, सिरे में विकार संभव है, प्रेम संतान मध्यम, व्यापार करिप-करिप ठीक रहेगा, सफेद बस्तू का काली मंदिर में दान करना आ तो कुल मिला कर एक मध्यम समय, काली जी को प्रणाम करते रहे, कन्य राशी, मुखरों के शिकार हो सकते हैं, कोटुम्बों में थोड़ी अनबन की संभावना है, अगर निवेश करेंगे, तो नुकसान संभव है, स्वास्थ मध्यम, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी, ब्यापार भी अच्छा दिख रहा है, शरीदेव को प्रणाम करते रहे, तुला राशी, स्वास्थ उपर नीचे बना रहेगा, प्रेम संतान की इस्थिती अच्छी रहेगी, ब्यापारिक दृष्टिकोंड से भी रुक रुक करके आगे चलते रहेंगे, सफेद बस्तु अधान करें, धनुराशी, आर्थिक मामले सुल्जेंगे, भ्रामक समाचार की प्राप्ती होगी, मन विवाद में रहेगा, स्वास्थ मध्यम, प्रेम संतान मध्यम, व्यापार्वी मध्यम दिख रहा है, लाल बस्तु पास रखें, मकराशी, कोट का चेहरी में असमंजस की स्थिती बनी रहेगी, राजेतिक भी लाभ थोड़ा सा बहुत क्लेर नहीं रहेगा, स्वास्थ मध्यम, प्रेम संतान मध्यम, व्यापार मध्यम दिख रहा है, काली जी को प्रणाम करते रहा है, कुम्बराशी, परिस्थितिया अनुकूल है, लेकिन मान सम्मान पे ठेस प स्वास्थ में ठीक ठाक है, प्रेम संतान मध्यम, प्रेम संतान मध्यम, व्यापार लगभग ठीक रहेगा, स्फेत बस्थितौ काली मंदीर में दान करें, नमस्कार.